हेलो स्टूडेंट, वेलकम टू प्रैशेजू, स्टूडेंट आज हम देखेंगे क्लास 6 में मैच सब्जेक्ट में जो हमारा 9 चैप्टर है HCF and LCM, जिसमें आज हम प्रैक्टिस से 25 देख रहे हैं और उसमें हम क्वेस्टन नमबर 3 देखेंगे तो चलो देखते हैं, तो स्टूडेंट, हम इस वीडियो में देखते आ रहे हैं, इस चैप्टर में हमने HCF पहले सिखा है, LCM सिख रहे हैं तो इसमें जो प्रैक्टिस सेट हमें दिया हुआ है, इसमें जो 3 दूमर का जो वर्ड प्रॉब्लम है वो आज हम सिखेंगे अन इक्वल नंमर ओ लादूस हैं, वो तीन नहीं वो इन लादूस में रखे हुए हैं तो लादूस इन फॉस बादूस वेर इस्टूब्लम हैं वो टेन चैप्टरी चल्ट्रन इक्वाली वीडियोड फ्रीन में दिया था करीन सिखेंगे लडू was left over, then what was the minimum number of Ladoos in the three boxes altogether? तो यहां पर एक box में जो है, वो एक्वल नमबर of Ladoos पैक किये हैं, जैसे कि फर्स्ट बॉक्स में है, 20 चिल्टरन को एक्वली लडूस देने हैं, बाद में हैं, सेकेंड बॉक्स में 24 चिल्टरन को देने हैं, और थर्ड बॉक्स में जो है, वो 12 चिल्टरन को देने हैं, अभी वहां पर एक भी सिंगल लडू, मतलब एक भी लडू वहां पर लेफ्ट मतलब बचा हुआ नहीं है, तो हमें यह ढूंड निकालना है, कि तीनों बॉक्स में, जो मिनिमम नमबर ओफ लडूस, टोटल में लखें, मिनिमम नमबर ओफ लडूस कितने हैं, तो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, मैं यहां पर लिखती हूँ, लडूस, वी फाइंड, L C M of 20, 24 and 12, ठीक है, तो यहां पर हम लिखेंगे, मल्टिपल्स, of, मल्टिपल्स of 20, कितने हैं, देखते हैं, 20, 40, बाद में हैं, 60, 80, 100, 120, फिर है, 140, 160, 180, 200, फिर है, 220, 240 and so on, ठीक है, फिर हम देखेंगे, मल्टिपल्स of 24, वो होंगे, 24, 48, 72, 96, 120, 144, 168, 192, 216, 240 and so on, फिर हम देखेंगे, मल्टिपल्स of 12, वो कौन से है, 12, 24, 36, 48, बिच में मैं नहीं लिखती हूँ, यहां पे गैप लेती हूँ, डारेक्ली मैं 120 लेती हूँ, ठीक है, 120, 132, 144, 156, फिर से मैं यहां पे गैप लेती हूँ, और डारेक्ली, 216, 228, 240, and so on, ठीक है, तो हमें इसमें से, जो कॉमन मल्टिपल्स है, वो हमें इसमें देखना है, वो कौन से है, 120, 120, 120, और फिर है, 240, 240, 240, तो हम यहां पे क्या लिखेंगे, the common multiples कौन से है, 120 और 240, ठीक है, इसमें, The lowest common multiples is 120. बराबर है इसमें जो lowest है वो है 120. बराबर है ना? So, इसका मतलब, therefore, the minimum number of lados in each box is 120. So, हमें क्या find out करना है? टोटल number of lados, okay, in three boxes. एक box में हमें मिल गया है 120 है. So, हमें क्या करना होगा? 120 multiply by 3. So, answer हमें मिल जाता है 360. So, यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? कि 360 lados in three boxes all together. समझ में आ रहा है, student आपके, कि three boxes में 360 lados है, okay? So, student, मैं उम्मिद करती हूँ कि यह जो word problem है, यह आपको समझ में आ गया होगा. तो इस वीडियो को अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है, तो इसे like और share जरूर करना. So, thank you.